नमस्ते, welcome to my channel gardening with nitya kesarwani. Monstera plant या आम भाषा में हम इसे Broken Heart plant भी कहते हैं। Broken Heart plant जैसा कि आप देख रहे हैं, डोरमेंसी पीरियड से ये जो है विंटर के बाद ये किस तरीके से इसका जो लुक है वो आप देख सकते हैं, कितनी ख़राब कंडीशन हो गई है इस पौधे की। तो आज जो है मैं अपने इस पौधे की जो केयर करने जा रही हूँ वो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहती हूँ। आप सभी जो है अपने सभी प्लांट्स को, जो भी पौधे हमारे डोरमेंसी पीरियड से बाहर आ रहे हैं, आप उन सभी का जो है वापस से देखभाल करना शुरू कर दीजिए। ऐसा जो है मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जो है स्प्रिंग सीज़न आ चुका है और हमारे सभी प्लांट्स जो हैं, जो डोरमेंसी पीरियड्स में विंटर की वजह से बिल्कुल सुस्त पड़े हुए थे, अब उनके जागने का वक्त है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो भी हमारे प्लांट्स की जो लीव्स हैं वो ख़राब हो चुकी है monstera की, उसे हम हटा रहे हैं और अपने पौधे को जो है हम इसकी थोड़ी सी सफाई करने के बाद, उसके बाद जो इसके पत्ते पीले हो गए हैं उसे मैं नहीं हटा रही हूँ और जो ये एक एक्स्ट्रा मेरा प्लांट निकला हुआ है मैं इसे भी हटा दूँगी। और इसके बाद हम अपनी मिट्टी की सबसे पहले जो है हम इस पर गुड़ाई करेंगे और उसके बाद जो हमारे पौधे के लिए जो फर्टिलाइज़र मैं यूज़ करने जा रही हूँ वो आप भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है। Broken Heart plant, इसके बारे में मैं आपको कुछ डिस्क्रिप्शन देना चाहूँगी। ये जो प्लांट है हमारा, ये एक टाइप का indoor plant है, बट इसे हम कम्प्लीटली जो है आप इंडोर नहीं रख सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसको पूरी तरीके से इंडोर में रख देंगे और इसको ज़रा सी भी आप पार्शियल लाइट या सनलाइट भी आप अगर इसको नहीं देंगे तो ये पौधा हमारा ज़्यादा दिन तक के नहीं चल पाता है। तो अगर आप इस पौधे को अपने घर में लगा रहे हैं और indoor plant के तौर पे, तो आप जो है इस बात का ध्यान रखें कि ये जो है हमारा पार्शियल शेड का प्लांट है, इसको जो है ब्राइट लाइट जो हमारी धूप होती है, मतलब धूप जैसी सनलाइट वाली नहीं, तेज़ धूप नहीं, रोशनी केवल धूप की इसे चाहिए इस पौधे को। तो आप ऐसी जगह पे इस प्लांट को जो है रखिएगा, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा धूप इस पौधे को मिलने लगती है तो ये पौधे की जो पत्तियाँ होती हैं वो जल के और ये पौधा हमारा ख़राब हो जाता है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा। इस पौधे में जो है, इस पौधे में गुड़ाई करने के बाद जो है अब मैं इसमें जो खाद देने जा रही हूँ, ये है हमारा वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट एक ऐसी खाद है जिसमें कि सभी तरीके के तत्व हमारे जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो सब पाए जाते हैं। तो इसको जो है मैं अब इसमें डालने जा रही हूँ और इससे हमारे पौधे में जो है ओवरऑल सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो मिल जाएंगे और हमारा पौधा अच्छी तरीके से रिकवर होगा और उसमें नई नई ग्रोथ हमारी स्प्रिंग सीजन क्योंकि स्टार्ट हो चुका है तो अच्छी तरीके से इसमें जो है ग्रोथ होनी शुरू हो जाएंगी। जो Broken Heart की जो भी स्टेम हमारी बाहर आ चुकी है, जिस तरीके से हमारा मनी प्लांट ग्रोथ करता है, ठीक वैसे ही हमारा Broken Heart भी होता है। तो इसको आप या तो एक स्टिक के हेल्प से आप इसको मॉस स्टिक हो या नॉर्मल स्टिक भी हो, आप उसकी हेल्प से इसको बांध दें तो ये अपवर्ड डायरेक्शन में ये अच्छी तरीके से ग्रोथ करती है। और अगर आप इसको वापस, अगर आपका जैसे मैं आप देख रहे हैं मेरा ये पौधा घना नहीं है, तो मैं इसकी स्टेम को वापस से जो है इसी मिट्टी में इसको दबा दूंगी, क्योंकि इसकी एरियल रूट्स बहुत अच्छी तरीके से डेवलप्ड हो चुकी हैं। तो हम इसको मिट्टी में जैसे ही टर्न करके लगा देंगे तो हमारी पौधा जो है देखिए इस तरीके से घना भी होएगा और बहुत ही अच्छी तरीके से ये जब ये लटकेगा हमारे हैंगिंग बास्केट में तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। इस तरीके से कंपोस्ट देने के बाद अब जो है मैं इसमें एक और मेरा जो वाटर है, होममेड फर्टिलाइज़र है, ये पानी मैं उसे दे रही हूँ। ये हमारा जो चावल और दाल का जो पानी बचता है वॉश करने के बाद, मैं ये वो पानी दे रही हूँ, क्योंकि उसमें भी काफ़ी हद तक के न्यूट्रिएंट्स हमारे जो हैं मिलते हैं। तो उसको देने के बाद अब ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अब जो है हम इसे पार्शियल शेड में हैंग कर देंगे और फर्टिलाइज़र्स जो है वो अपना काम करेंगे। For more informative videos, please subscribe my channel and follow my Facebook page. Thank you so much to watching my video.